पलायन कि कोई मुसलमान किसी हिंदू को भगा रहा है, ऐसे पलायन से अगर आप वाकिफ़ हैं तो आप मुझे बता दीजिए, मैं मिल लूँगी उनसे जाकर।
लेकिन पूरी BJP तो इसी मुद्दे पे यहाँ बात कर रही है।
BJP BJP के कहने से क्या फ़र्क पड़ता है? BJP तो बहुत सारी झूठी बातें कहती है, हम सबका यकीन करने लगेंगे।
के भाई जो नाहिद हसन हैं उनके ऊपर गुंडा एक्ट, इन तमाम चीज़ों पे उनको ऊपर आरोप है, उनके ऊपर बड़ा गंभीर है ये आरोप। आपके सामने जो है पूरा जो मुद्दा जो है कैराना में अब वो बन चुका है पलायन का। yogi adityanath हों, चाहे अमित शाह यहाँ आ रहे हों, डोर टू डोर कैंपेन कर रहे हों, प्रेशर में हैं
कौन, हम या BJP?
आप?
BJP तो साफ जाहिर है प्रेशर में है, हम कोई प्रेशर में नहीं है। उनका मुद्दा खोखला है बिल्कुल ही।
हम्म।
अ, 2017 में भी उनका यही मुद्दा था और उसके बाद 5 साल के लिए वो भूल गए। अ, उनके अकॉर्डिंग 300 परिवार गए थे, तो अगर वो इत-, अ, गए थे तो ये लोग क्यों नहीं ला पाए? तो मतलब ये भी असक्षम रहे या फिर मुद्दा है ही नहीं। हमारा कहना है कि ये कोई मुद्दा है ही नहीं, कोई गया ही नहीं था यहाँ से।
हम्म, हम्म। जो लोग नहीं जानते उनको बता दें कि इकरा जो है उन्होंने डीयू से पढ़ाई की है, उसके बाद पढ़ने के लिए विदेश गई, लंदन में पढ़ाई किया है आपने। इकरा, आप पंचायत चुनाव में शायद एक्टिव थी, तो अचानक पॉलिटिक्स में आपको क्या फैमिली प्रेशर की वजह से है या आपको भी शौक है?
नहीं, शौक तो है मुझे। मेरा जो, अ, थीसिस इंटरेस्ट एरिया है वो भी इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में ही है, तो, अ, इंटरेस्ट बचपन से ही रहा है हमेशा से, लेकिन, अ, पार्टिसिपेटरी इंटरेस्ट नहीं रहा है, तो I don't want to be a face of it.
हम्म, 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 हम्म,
पर अभी क्योंकि मजबूरी बहुत है घर पर, और जो मेरे भाई हैं उन पर फ़र्ज़ी मुकदमा लगाया गया है, मेरी मम्मी पर फ़र्ज़ी मुकदमा लगाया गया है, तो अभी अपने घर पर अकेली मैं ही हूँ, तो ये सारी ज़िम्मेदारी अभी मेरे सर है।
हम्म, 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 जिम्मेदारियां हैं। आपके भाई जो नाहिद हसन हैं उनके ऊपर गुंडा एक्ट, इन तमाम चीज़ों पे उनको ऊपर आरोप है, उनके ऊपर बड़ा गंभीर है ये आरोप। कैसे आप वोटर के बीच में कैसे कन्विंस करेंगे वोटर को जब ऐसे आरोप लगते हैं तो?
आप भी अभी हमारे कैंपेन के पीछे थे, तो दिक्कत कोई नहीं है क्योंकि, अ, हम ग्राउंड पे रहते हैं, पब्लिक के बीच में रहते हैं और पब्लिक सारी जानकारियों से अवगत है कि वो किस तरह के आदमी हैं, क्या उन्होंने ऐसे कारनामे किए हैं जिनके, जिसके बाव-, जिसके बिना पर उन पर ये एक्ट लगाई गई है।
हम्म, हम्म,
ऐसा कुछ भी नहीं है, ये सब बेसलेस है, सभी झूठे मुकदमे हैं, सिर्फ, अ, पॉलिटिकली मोटिवेटेड हैं।
हम्म, हम्म। आपके सामने जो है कहा जा रहा है कि ये जो है बेटी और बहन वाला चुनाव हो गया है, दो महिला कैंडिडेट हैं आपके सामने। जो सिंह परिवार है, हुकुम सिंह जो सांसद थे, उनकी बेटी मृगांका हैं।
जी जी जी।
क्या कहिएगा अपने टफ फाइट है क्योंकि लगातार हुकुम सिंह बहुत सालों तक यहाँ पर उनका मतलब कहते हैं दबदबा रहा है इस सीट पर।
जी जी बिल्कुल। फाइट तो कोई भी कैंडिडेट हो, फाइट फाइट ही होती है। और अ, अभी जो हमारी कैंडिडेट हैं उनसे भी उसी तरह की फ़ाइट है। और मैं ये कहना चाहती हूँ कि बेटी तो मैं भी हूँ यहाँ की, पहले मैं बेटी ही हूँ, बहन तो बाद में हूँ, पर अ, वो बेटी है, मैं भी बेटी हूँ, तो कंपटीशन है, पर ठीक है।
हम्म। हम्म। कहा जाता है, जो कई जगहों पे खबर छपी थी और कितनी सच्चाई है वो आप बताइएगा कि जो मृगांका सिंह का परिवार है और आपका जो परिवार है उसमें कुछ खून का रिश्ता या किसी तरह का कोई रिश्ता है पुराना, सौ एक सौ साल पहला, कुछ एक समाज से आप लोग आते हैं, क्या है ये सच्चाई?
जी अ, हमारी जो कास्ट है वो सेम है। हम लोग मुस्लिम गुज्जर हैं, वो हिंदू गुज्जर हैं, तो उस हिसाब से कुछ फोर फादर्स का कनेक्शन है।
हम्म। BJP जो है वो पलायन का मुद्दा उठा रही है और कहा गया कि yogi adityanath ने कहा कि यहाँ से जो पलायन करके चले गए थे लोग वो वापस आ गए हैं, कई सारे लोग वापस आए हैं और उस पर अपनी मतलब सरकार की वो उपलब्धि गिना रहे हैं।
जी।
क्या सच्चाई है यहाँ की, अगर आप बताएं तो आपके हिसाब से की सच्चाई क्या है?
ये एक खोखला मुद्दा है। पलायन ना तो हुआ और ना ही जब हुआ ही नहीं तो कोई वापस भी नहीं आया है। यहाँ पर सबसे बड़ा मुद्दा एम्प्लॉयमेंट का है। कैराना में पास में पानीपत पड़ता है और हमारे यहाँ के काफ़ी लोग रोज़ाना वहाँ आना जाना करते हैं काम के सिलसिले में, तो एम्प्लॉयमेंट एक बड़ा मुद्दा है। और जितने लोग अब कारोबार के चक्कर में एक आध लोग कोई गए हैं, उनके अभी भी बाहरी कारोबार है, ये सिर्फ टोकन के तौर पे उनको लाकर दिखा रहे हैं। और पलायन जैसे इन्होंने दर्शाया था कि एक धर्म विशेष का यहाँ से पलायन हुआ है, वो बिल्कुल ही झूठ बात थी। कुछ चंद लोग अपना कारोबार जैसे बढ़ता है, आदमी बड़े शहर की तरफ जाता है, कैराना एक छोटा कस्बा है, तो दो तीन फैमिलीज़ कारोबार बड़ा होने की वजह से यहाँ से गए थे, उन्हीं को ये ले लेकर आते हैं और उन्हीं का टोकन प्रचार करते हैं।
लेकिन मृगांका जो आप उनकी बात कर रही हैं और उनकी पार्टी की बात कर रही हैं, लेकिन इकरा एक चीज़ तो है कि यहाँ से लोग गए थे, पलायन किया था उन्होंने, ठीक है, और वो क्राइम जो इशू है यहाँ पे, क्राइम का एक बड़ा इशू रहा है यहाँ पर। जो दुकानदार हैं, व्यापारी हैं, वो चाहे अक्रॉस द रिलीजन, चाहे वो मुसलमान हो हिंदू, उनकी एक शिकायत रही कि यहाँ पे क्राइम तो रहा है। ये सच्चाई को आप एक्सेप्ट करेगी ना?
Kairana is not an island, अलग से नहीं है कैराना, UP का ही पार्ट है।
हम्म, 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 हम्म।
जितना क्राइम पूरे ही प्रदेश में है उ, उसी हिसाब का यहाँ पर भी है। ऐसे कोई यहाँ पे अलग से कुछ प्रचंड किस्म का क्राइम नहीं, ना तो था ना अब है।
तो जो लोग के बारे में, जिन लोगों के बारे में कहा जा रहा है कि वो पलायन कर गए थे और yogi adityanath ने भी कहा वो आए थे कि यहाँ मिलने के लोगों से, और मैं भी कुछ परिवार से मिलकर आया हूँ, मैं कुछ लोगों से मिलकर आया हूँ यहाँ से जिनके परिवार को छोड़ के यहाँ से जाना पड़ा था। 2014 में यहाँ पे कुछ मर्डर भी हुआ था कुछ लोगों का, कुछ व्यापारियों का, ये सारी चीज़ें हुई थी। तो क्यों नहीं आप लोग भी अपनी तरफ से, अगर कोई आप पे आरोप लगाता है कि इस तरह का माहौल बन रहा है, क्यों नहीं आप लोग भी अपनी तरफ से कदम बढ़ाती हैं, उन लोगों से मुलाकात करें जो यहाँ से चले गए थे, जो व्यापारी वर्ग?
हम्म।
ताकि उनमें भी एक उम्मीद जगे।
मैंने जैसा आपको बताया, हमने पता जो लगाया था, हमें ये पता, हमें ये जानकारी हासिल हुई कि एक दो परिवार जो गए थे देहरादून की तरफ, वो अपना कारोबार बढ़ने की वजह से गए थे। पलायन की कोई मुसलमान किसी हिंदू को भगा रहा है, ऐसे पलायन से अगर आप वाकिफ़ हैं तो आप मुझे बता दीजिए, मैं मिल लूँगी उनसे जाकर। लेकिन हमारी तरफ से जो हमने जानकारी हासिल करी तो वो पलायन एक बेटर इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ के लिए था, उसमें कोई किसी को नहीं रोकेगा। मैं आपको नहीं रोकूंगी, आप मुझे नहीं रोकेंगे।
क्राइम के डर से भी था।
क्राइम के डर से I am not aware of it कि क्राइम के डर से था, आप मुझे जानकारी दे दीजिए, क्योंकि हमने सेंट्रल एजेंसीज ने भी इस पर तहकीकात करी थी और उन्होंने इस मुद्दे को नकारा था।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल। लेकिन पूरी BJP तो इसी मुद्दे पे यहाँ बात कर रही है।
BJP BJP के कहने से क्या फ़र्क पड़ता है? BJP तो बहुत सारी झूठी बातें कहती है, हम सबका यकीन करने लगेंगे।
चलिए, तो आप भाई की तरफ, अभी भाई जेल में है, आपने पर्चा दाखिल किया है, जीतते हैं तो तीन सबसे पहला काम क्या होगा?
सबसे पहले development, infrastructure development, employment, better employment opportunities और एजुकेशन की फील्ड में हम काम करना चाहेंगे।
तो फिर आपसे सवाल उठेगा कि आपके भाई तो पाँच साल विधायक रहे हैं यहाँ पे, तो फिर क्या उतने दिनों में ये काम हुआ ये?
मेरे भाई पाँच साल विधायक रहे हैं, लेकिन आपको ये भी मालूम होगा कि जो बड़े प्रोजेक्ट्स होते हैं ये सरकार के द्वारा स्पॉन्सर्ड होते हैं। सरकार किसकी थी ये भी आपको मालूम होगा। एक विधायक की निधि इतनी नहीं होती है कि वो कॉलेज खोल सके अपने दम पर या फिर वो आ, कोई इंडस्ट्री लगा सके। ये सब सरकार के काम होते हैं। ये सवाल आपको BJP के कैंडिडेट से करना चाहिए कि वो पहले दो चुनाव दो चुनाव लड़ चुकी हैं, उन्होंने यहाँ के लोगों के लिए अपनी सरकार में क्या कार्य कराने का काम किया।